हाय दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्तों महेंद्र सिंह स्वागत करता हूं दोस्तों Mukesh mahendra education चैनल पर। और दोस्तों आज हम देखेंगे कक्षा 12, कक्षा 12 और पॉलिटिकल साइंस। ठीक है, पॉलिटिकल साइंस देखेंगे दोस्तों। पॉलिटिकल साइंस का हमारा चैप्टर नंबर रहने वाला है दोस्तों, ठीक है, चैप्टर नंबर रहने वाला है नौवां चैप्टर। कौन सा चैप्टर दोस्तों? नौवां, यानी कि नौवां चैप्टर है हमारा, ठीक है, नाइन्थ। ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर का नाम है वैश्वीकरण। क्या है दोस्तों? वैश्वीकरण। ये जो चैप्टर है दोस्तों ये आपके 4 नंबर का है। कितने नंबर का है? 4 नंबर का है। आपके ब्लूप्रिंट में दे रखा है दोस्तों, ये चैप्टर आपके 4 नंबर का है। और इस वीडियो में देखने के बाद आपके 4 नंबर पक्के हो जाएंगे। और मैं पूरे 100% दावे के साथ कहता हूं दोस्तों, बोर्ड परीक्षा में प्रश्न इनमें से जरूर आएंगे दोस्तों, ठीक है। और प्रमुख 10 क्वेश्चन मैंने एबीसीडी वाले लिए हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन के अंदर पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों 5 जो है वो बड़े क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो बिल्कुल जो भी चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। और अच्छा लगे तो लाइक करें, ठीक है। बाकी अच्छा लगे तो लाइक करना है और कमेंट में मु-, मुझे ज़रूर बताना है। चलो देखते हैं यहाँ पर पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि किसने कहा कि साम्राज्यवाद पूंजीवाद का अंतिम चरण है, ठीक है। ये किसका कथन है या किसने कहा कि साम्राज्यवाद जो है वो पूंजीवाद का अंतिम चरण है? तो ये कहा था दोस्तों वी आई लेनिन ने। किसने कहा था? V I Lenin. V I Lenin ने क्या कहा था कि जो साम्राज्यवाद है वो पूंजीवाद का क्या है? अंतिम चरण है, ठीक है। तो ये प्रमुख आपको ध्यान रखना है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन देखिएगा। दूसरा क्वेश्चन ये है कि भूमंडलीकरण किस विचारधारा पर टिका हुआ है? भूमंडलीकरण किस विचारधारा पर टिका हुआ है? तो दोस्तों ये उदारवादी जो विचारधारा है, ठीक है, उदारवादी, इस विचारधारा पर जो है वो भूमंडलीकरण जो है वो टिका हुआ है, ठीक है। तो ये भी पूछा जा सकता है, आपके सामने 4 ऑप्शन दे दिए जाएंगे, उदारवादी, ठीक है, उदारवादी, इसके अलावा आपको दे दिया जाएगा जैसे, अ, पूंजीवादी, ठीक है, पूंजीवादी, लोकतंत्र, या कोई भी दे दिया जाएगा आपको ऑप्शन, तो इसमें जो है वो उदारवादी हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलो देखते हैं अगला तीसरा क्वेश्चन कि विश्व के संदर्भ में सोचो, ठीक है, विश्व के संदर्भ में सोचो और देश के हित में करो। विश्व के संदर्भ में सोचो, देश के हित में करो, ये सूत्र किसने प्रसारित किया था? तो दोस्तों ये, अ, सूत्र जो प्रसारित किया था वो किया था मनमोहन सिंह ने। किसने प्रसा-, प्रसारित किया था? मनमोहन सिंह ने। चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन आपके सामने है। ये जितने भी जो क्वेश्चन में एक एक आंसर वाले, ये देखो एबीसीडी में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है सभी, ठीक है, 10 तक इंपॉर्टेंट है जो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के अंदर पूछे जाएंगे। किसने कहा कि भूमंडलीकरण विशिष्टवाद का सार्वभौमिकरण है?
किसने कहा कि भूमंडलीकरण जो है वो विशिष्टवाद का सार्वभौमिकरण है? तो ये कहा था रॉबर्टसन ने। किसने कहा था? रॉबर्टसन ने, ठीक है, रॉबर्टसन ने कहा था ये। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन आपको पूछा है कि भारत में नई आर्थिक नीति की शुरुआत किस प्रधानमंत्री ने की थी? नई आर्थिक नीति की शुरुआत कब हुई थी दोस्तों? उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है। अब इसकी जो शुरुआत है वो किस प्रधानमंत्री ने की थी? तो ये की थी नरसिम्हा राव ने। किसने की थी? नरसिम्हा राव ने। चलो देखते हैं छठा क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन है कि मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा कब की गई थी? मानव अधिकार, ठीक है, मानव अधिकार, मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा कब की गई थी? तो मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा 1948 में की गई थी। कब की गई थी दोस्तों? 1948 में। इसके बाद दोस्तों अगला सातवां क्वेश्चन देखिएगा कि विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ, ठीक है, विश्व व्यापार संगठन, इसकी स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई थी जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में। आपको पूछा जाए डब्ल्यू टी ओ का पूरा नाम क्या है, तो यह है विश्व व्यापार संगठन, ठीक है, और जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। इसके बाद देखिएगा आठवां क्वेश्चन है आपके सामने मोस्ट कि वर्ल्ड सोशल फोरम की प्रथम बैठक किस देश में हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्ल्ड सोशल फोरम की प्रथम बैठक किस देश में हुई थी? तो ये अपने ब्राजील में हुई थी। कहाँ हुई थी दोस्तों? ब्राजील में। इसके बाद देखिएगा नवा आपके सामने क्वेश्चन है कि भारत में नई आर्थिक नीति कब शुरू की गई थी? तो भारत में नई आर्थिक नीति दोस्तों ये अपने शुरू की गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में। इसके इसके तहत आप देखेंगे जैसे उदारवाद है, ठीक है, पूंजीवाद है, नहीं, इसके तहत आप देखेंगे जैसे निजीकरण है, ठीक है, निजीकरण, उदारवाद, ये अभी आप देखेंगे इस आगे उदारवाद और मैंने लिया है निजीकरण और उदारवाद के बारे में। दसवां क्वेश्चन देखिएगा, जैसे वैश्वीकरण की नीति से सबसे अधिक प्रभावित हुए हैं, वैश्वीकरण की नीति से सबसे अधिक प्रभावित कौन हुए? तो ये हुए गरीब, ठीक है। वैश्वीकरण से क्या है दोस्तों, गरीबों को बहुत नुकसान हुआ है। गरीब जो है बेचारे और गरीब बनते गए और अमीर और अमीर बनते गए, ठीक है। अभी देखेंगे हम प्रमुख विचारधारा आएगी हमारे सामने, वामपंथी विचारधारा और दक्षिणपंथी विचारधारा, वो क्या क्या कहती है दोस्तों वैश्वीकरण के बारे में। अभी देखेंगे ये क्वेश्चन आगे वामपंथी और दक्षिणपंथी विचारधारा पर आगे पूछा गया है, ठीक है। वामपंथी और दक्षिणपंथी विचारधारा से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन भी मोस्ट है और ये भी आपके पूछा जा सकता है। तो ध्यान रखना कि वैश्वीकरण की नीति से सबसे अधिक प्रभावित हुए हैं, ठीक है। तो ये गरीब लोग जो है वो ज़्यादा प्रभावित हुए इससे, गरीबों को बहुत नुकसान हुआ है। ग्यारहवां दे रखा है कि वैश्वीकरण क्या है, ठीक है। तो घरेलू अर्थव्यवस्था का विश्व अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण की प्रक्रिया वैश्वीकरण कहलाती है। साधारण भाषा में, भाषा में कहे तो पूरे विश्व का एक ही छत के नीचे आ जाना, ठीक है, वैश्वीकरण कहलाता है। यानी घरेलू अर्थव्यवस्था का विश्व अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण की जो प्रक्रिया है वो वैश्वीकरण कहलाती है। बारहवां क्वेश्चन देखिएगा कि आज़ादी से पहले भारत किस देश का उपनिवेशवाद था, ठीक है, किस देश का उपनिवेश, तो ये ब्रिटेन हो जाएगा, ठीक है।
इसके बाद देखिएगा तेरहवां क्वेश्चन है आपके सामने कि उदारीकरण और निजीकरण से आप क्या समझते हैं। आपको सीधा सा पूछा जाएगा कि उदारीकरण से आप क्या तात्पर्य, निजीकरण से क्या तात्पर्य। तो उदारीकरण देखिएगा, उदारीकरण का यहाँ पर तात्पर्य है आर्थिक नीतियों, नियम और कानूनों की सरलीकरण प्रक्रिया से है। ठीक है, उदारीकरण का तात्पर्य है दोस्तों आर्थिक नीतियों, नियम, कानून और कानूनों की सरलीकरण प्रक्रिया से। किसका है तात्पर्य? उदारी उदारीकरण का। ठीक है, कि उदारीकरण का तात्पर्य आर्थिक नीतियों, नियमों और कानूनों की सरलीकरण प्रक्रिया से। वैश्वीकरण का क्या तात्पर्य? वैश्वीकरण का तात्पर्य है अर्थव्यवस्था में निजी क्षेत्र की भूमिका में वृद्धि करने की प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे? निजीकरण, सॉरी निजीकरण है यहाँ पर। निजीकरण का क्या तात्पर्य? तो निजीकरण का तात्पर्य है अर्थव्यवस्था के अंदर निजी क्षेत्र की भूमिका में वृद्धि करने की प्रक्रिया को क्या कहेंगे? निजीकरण कहते हैं। ठीक है, तो ये देखो, ये पूछा जा सकता है कि निजीकरण का क्या तात्पर्य, वैश्वीकरण का क्या तात्पर्य, ये क्वेश्चन उदारवाद का क्या तात्पर्य, ये एक एक नंबर के अंदर भी पूछा जा सकते हैं आपको। इसके बाद देखिएगा चौदहवां क्वेश्चन पूछा है आपके यहाँ पर कि वामपंथी विचारधारा से आप क्या समझते हैं। बिल्कुल दोनों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट, एक तो वामपंथी और दक्षिणपंथी विचारधारा। ठीक है, तो वामपंथी विचारधारा की यदि यहाँ पर बात करें तो ये सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से याद करने हैं दोस्तों। देखिएगा वामपंथी विचारधारा ये क्या कहती है, तो वामपंथी विचारधारा इसकी बात करें तो ये वे लोग थे जो गरीबों का साथ देते थे। यानी वामपंथी विचारधारा जो है वो किसका समर्थन करती थी? तो ये गरीब लोगों का समर्थन करती थी। किसका समर्थन करती थी? गरीब लोगों का समर्थन करती थी। वामपंथी का कहना है कि वैश्वीकरण की वजह से गरीबों की हालत और ज्यादा खराब होगी। यानी वामपंथी विचारधारा का क्या कहना है कि वैश्वीकरण की वजह से गरीबों की हालत जो है वो बहुत खराब हो गई। इसमें क्या होता है कि गरीब जो है बेचारे और गरीब होते जाते हैं और अमीर जो है वो और अमीर बनते जानते जाते हैं। ठीक है, ऐसा वामपंथी विचारधारा का कहना है। क्या कहती है, गरीबों की हालत और ज़्यादा खराब हो गई, सरकार अपनी जिम्मेदारियों से पीछे हटा हाथ हटा रही है। ठीक है, सरकार के सामने कोई भी जिम्मेदारी आती है तो सरकार जो है अपना हाथ पीछे हटा देती है और गरीब और गमीर और गरीब और गरीब हो रहा है। ठीक है, यानी गरीब बेचारे और गरीब होते जा रहे हैं और अमीर और अमीर होते जा रहे हैं। तो यही है दोस्तों वामपंथी विचारधारा। ये वामपंथी विचारधारा का सीधा सा मतलब ये जो है ये कहती है कि गरीबों को इससे बहुत नुकसान हो रहा है वैश्वीकरण से। ठीक है, इसके बाद देखिएगा अगला क्वेश्चन, अगला यहाँ पर पूछा है कि दक्षिणपंथी विचारधारा से आप क्या समझते हैं। दक्षिणपंथी विचारधारा, ठीक है, वाम, एक तो वामपंथी विचारधारा हमें ऊपर जाना, अब दक्षिणपंथी विचारधारा। दक्षिणपंथी वे लोग हैं जो अमीरों के हित में बोलते हैं, वैश्वीकरण तेजी से विकास करने, पूरे विश्व में समान विकास की स्थिति को लाने के लिए अत्यंत आवश्यक है। यह है हमारी कौन सी दोस्तों, दक्षिणपंथी विचारधारा। दक्षिणपंथी विचारधारा कहती है कि दक्षिणपंथी वे लोग हैं जो अमीरों के हित में बोलते हैं। ठीक है, अमीरों के हित में बोलती है दक्षिणपंथी विचारधारा, जबकि वामपंथी विचारधारा गरीबों के हित में बोलती है। ठीक है, वैश्वीकरण तेजी से विकास करने एवं पूरे विश्व में समान विकास की स्थिति को लाने के लिए अत्यंत आवश्यक है। तो देखिएगा आपको या तो वैश्विक वामपंथी विचारधारा से क्या समझते हैं, या फिर दक्षिणपंथी विचारधारा से क्या समझते हैं, या फिर आपको पूछा जा सकता है कि वामपंथी विचारधारा और दक्षिणपंथी विचारधारा में अंतर क्या क्या है। ठीक है, तो, तो यहाँ पर आपको अंतर भी पूछा जा सकता है दोस्तों। तो ये प्रमुख दोस्तों इस चैप्टर के 15 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन थे और एक से लगाकर 10 तक तो प्रमुख जैसे एक एक लाइन एक एक शब्दों में आंसर लिख देना है वो तो ठीक है, बिल्कुल आसान से क्वेश्चन थे। चलो इनको आपको आसानी से याद भी हो जाएंगे और बाकी इस चैप्टर के नोट्स जो है वो आपको मिल जाएंगे, ठीक है दोस्तों, प्लेलिस्ट के अंदर। चलो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।